नमस्कार। जगत गुरु भगवान श्री कृष्ण जी के चरणों में कृतज्ञतापूर्वक वंदन करता हूँ। Sanatan Sanstha एवं हिंदू जनजागृति समिति की ओर से धर्मसंवाद के इस विशेष कार्यक्रम में मैं कार्तिक सालुंके आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। बंधुओं, पिछले कुछ दिनों से हमने धर्मसंवाद के इस कार्यक्रम में भारत भारत की प्राचीन शिक्षा व्यवस्था के बारे में हमने जानकारी ली। इसमें हमारा तक्षशिला ये जो महाविश्वविद्यालय था, इसके बारे में हमने समझ कर लिया। वल्लभी ये जो विश्वविद्यालय था, इसकी स्थिति कैसे थी, उसका विस्तार कैसे था और इसका विध्वंस किस प्रकार से हुआ, ये हमने समझ कर लिया। आज भी हम हमारे जो प्राचीन विश्वविद्यालय थे उसके बारे में आज यहाँ पर जानकारी लेने वाले हैं। यह गुरुकुल शिक्षा पद्धति कैसे थी, यह गुरुकुल शिक्षा में किस प्रकार से पढ़ाया जाता था, उसका विस्तार कैसे था और मुगल आक्रांताओं ने किस प्रकार से हमारे इन गुरुकुलों का विध्वंस किया, इसके बारे में आज यहाँ पर हम जानकारी लेने वाले हैं। हमारे साथ हिंदू जनजागृति समिति के राष्ट्रीय मार्गदर्शक सदगुरु डॉक्टर चारुदत्त पिंगले जी उपस्थित हैं। नमस्कार सदगुरु डॉक्टर पिंगले जी।
नमस्कार कार्तिक जी।
तो आइए आज हम इस महत्वपूर्ण विषय को फिर से प्रारंभ करते हैं। सदगुरु डॉक्टर पिंगले जी, कल हमने तक्षशिला एवं वल्लभी यह जो हमारे विश्वविद्यालय थे इसके बारे में हमने जानकारी ली। आज हमें नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में भी आप विस्तार से जानकारी दें।
ये जो नालंदा विश्वविद्यालय है, यह वर्तमान बिहार की जो राजधानी है पटना, पटना से करीब करीब 120 किलोमीटर दक्षिण उत्तर में राजगीर में स्थित था। बिहार के नालंदा जिले का यह विश्वविद्यालय दुनिया का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय माना जाता है। इस विश्वविद्यालय की स्थापना ईस्वी सन 450 से 470 के बीच हुई थी। संस्कृत में नालंदा इस शब्द का अर्थ होता है कमल का फूल, और कमल के फूल का जो डंडल है वो डंडल जो है वो ज्ञान का प्रतीक माना जाता है। अर्थात जहाँ ज्ञान प्रदान करने की विधि का कोई अंत नहीं होता है उसे नालंदा कहा जाता है। यानी विश्वविद्यालय या शहर का नाम भी इतना मतलब उसके गुणवाचक ही था कि जहाँ मतलब ज्ञान प्रदान करने का कोई अंत नहीं है, ऐसा यह विश्वविद्यालय माना जाता था।
और प्रारंभ में यह ब्राह्मण शिक्षा का एक प्रमुख केंद्र था। अब जैन ग्रंथों के अनुसार अगर हम अध्ययन करते हैं तो नालंदा यह जो शहर है, यह राजगीर के उत्तर पश्चिम में एक उपनगर था। और ऐसे कहते हैं कि महावीर स्वामी नालंदा के निकट राजगीर में चौदह वर्ष तक वहाँ उन्होंने निवास किया था। तो दूसरी ओर दिगंबर जैन का अगर मत हम लेते हैं तो दिगंबर जैन के मतानुसार नालंदा से केवल दो किलोमीटर दूर पर एक कुंडलपुर जो गांव था, उस ग्राम में भगवान महावीर स्वामी का जन्म हुआ, ऐसा संदर्भ आता है। अगर इसके संदर्भ में हम बौद्ध साहित्य का संदर्भ लेते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि भगवान बुद्ध अनेक बार इस विश्वविद्यालय में आते जाते रहे हैं। इसकी स्थापना गुप्त वंश के शासक कुमार गुप्त ने करवाया था। गुप्त वंश के पतन के उपरांत भी जो वहाँ पर अलग-अलग शासक आए, शासक वंश आए थे, उन्होंने इस विश्वविद्यालय के समृद्धि में अपना अपना योगदान उस समय दिया था। विश्वविद्यालय को ध्वस्त नहीं किया था। इस विश्वविद्यालय को महान शासक जो हर्षवर्धन था और पाल, तो पाल और हर्षवर्धन का इस विश्वविद्यालय को संरक्षण मिला था। नालंदा विश्वविद्यालय ये स्थानिक शासकों और भारत के जो अन्य कई दूसरे रियासतें थी तथा कुछ विदेशों के शासकों का इस विश्वविद्यालय को अनुदान भी मिलता था। अब नालंदा विश्वविद्यालय की भव्यता कितनी थी, उसकी व्याप्ति कितनी थी, वह भी हम समझ लेंगे। तो यह भारत का एक विशाल आवासीय विश्वविद्यालय था और उस समय इस विश्वविद्यालय में विद्यार्थियों की जो संख्या थी वो करीब करीब दस सहस्त्र यानी दस हजार विद्यार्थी और शिक्षकों की जो संख्या थी उसमें दो हजार शिक्षक यानी अध्यापक वहाँ पर निवास करते थे। ह्युआनसांग जब वह सातवीं शताब्दी में यहाँ आया था तो उसने अपने प्रवास वर्णन में लिखा है कि नालंदा में दस हजार विद्यार्थी और पंद्रह सौ दस आचार्य यह प्रत्यक्ष वहाँ निवास करके अध्ययन और अध्यापन का कार्य कर रहे थे। इस विश्वविद्यालय को नौवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी तक विश्वविख्यात यानी अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त हुई थी। और उस समय केवल भारत से ही नहीं, अपितु कई देशों से, उदाहरण के तौर पर अगर हम देखेंगे तो कोरिया है, जापान है, चीन है, तिब्बत है, इंडोनेशिया है, तुर्कस्तान है, फारस है आदि अन्य देशों से भी विद्यार्थी यहाँ आते थे और नालंदा में शिक्षा ग्रहण करते थे। इस विश्वविद्यालय के मठों का जो निर्माण है वो प्राचीन कुषाण जो वास्तुशैली है उसके अनुसार हुआ था। और यह जो विश्वविद्यालय है यह स्वयं में एक स्थापत्य कला का एक बड़ा अद्भुत नमूना ही था। सम्राट अशोक तथा हर्षवर्धन, इन्होंने यहाँ सबसे अधिक मठों, विहारों तथा मंदिरों का निर्माण किया था अपने अपने कार्यकाल में। यह विश्वविद्यालय बारहवीं शताब्दी तक अत्यंत सफलतापूर्वक संचालित हो रहा था। उसके बाद तुर्कों ने इस पर आक्रमण किया और इस आक्रमण में ये विश्वविद्यालय नष्ट होने के उपरांत दोबारा इस विश्वविद्यालय को पुनर्स्थापित नहीं किया जा सका। ऐसी विकट सामाजिक और राजकीय परिस्थिति उस समय भारत में थी। ये इस्लामी आक्रांताओं के कारण निरंतर जो वंश विच्छेद हिंदुओं का हो रहा था, साहित्य, संपत्ति, मंदिरों का जो विध्वंस हो जा रहा था, स्कूलों और विश्वविद्यालयों का जो विध्वंस हो जा रहा था, तो उस समय ऐसा डरावना वातावरण था कि दोबारा इस विश्वविद्यालय को पुनर्स्थापित नहीं किया जा सका। अब इस नालंदा विश्वविद्यालय में प्रवेश लेने की प्रक्रिया क्या थी और प्रवेश लेने के लिए कितनी कठिन द्वार परीक्षा तथा अध्ययन, उसमें अध्ययन के विषय क्या-क्या थे, इसके संदर्भ में भी अब हम विस्तार से जानकारी लेंगे। सर्वप्रथम हमें तो यह समझने की आवश्यकता है कि इस विश्वविद्यालय में आचार्यों के तीन श्रेणियों में विभाजन था। यहाँ के जो प्रसिद्ध आचार्य थे उन आचार्यों में शीलभद्र, धर्मपाल, चंद्रपाल, गुणमती और स्थिरमती यह प्रमुख और विश्वविख्यात आचार्य थे। युआन सांग ने अपने प्रवास वर्णन में लिखा है कि इस विश्वविद्यालय के जो प्रमुख थे वह आचार्य शीलभद्र थे और प्रसिद्ध भारतीय जो गणितज्ञ है आर्यभट्ट, तो आर्यभट्ट भी इस विश्वविद्यालय के प्रमुख आचार्य रह चुके हैं।
अब यहाँ की प्रवेश प्रक्रिया जो थी, तो प्रवेश प्रक्रिया अत्यंत कठिन होने के कारण प्रवेश पाने के लिए बड़ा संघर्ष छात्रों को करना पड़ता था और छात्रों को तीन कठिन परीक्षा के स्तरों से गुजरकर फिर विश्वविद्यालय में उनको प्रवेश मिलता था। यानी एंट्रेंस एग्जाम जो थी इस विश्वविद्यालय में, वो तीन स्तरीय और कठिन एंट्रेंस थी और इस प्रवेश परीक्षा के उपरांत उनको इस विश्वविद्यालय में प्रवेश मिलता था। इसमें जो पहला परीक्षा का जो स्तर था उसे द्वार पंडितों द्वारा ली जाती थी। यानी महाविद्यालय का प्रवेश द्वार लांघने के लिए महाविद्यालय के प्रवेश द्वार पर जो द्वार पंडितों द्वारा एक कठिन परीक्षा लिया जाता था, उस परीक्षा में उत्तीर्ण होना अत्यंत अनिवार्य था और इस परीक्षा में उत्तीर्ण होने के बाद ही उनको अगले स्तर की परीक्षा के लिए या इस विश्वविद्यालय में प्रवेश मिला, मिलना संभव था। हुआन सांग के अनुसार अगर 10 विद्यार्थी इस प्रवेश परीक्षा के लिए आते हैं तो द्वार परीक्षा में ही 10 में से 8 विद्यार्थी यहाँ पर अनुत्तीर्ण हो जाते थे और एक या दो ही केवल इसमें सफल हो पाते थे। यानी 10 से 20 प्रतिशत ही जो विद्यार्थी थे वो पहली जो द्वार परीक्षा थी, प्रवेश परीक्षा, उसमें उत्तीर्ण हो पाते थे। उसके बाद आचार्य छात्रों को मौखिक व्याख्यान द्वारा इसमें शिक्षा देते थे और इसमें विविध विषयों पर शास्त्रार्थ निरंतर होता रहता था। इस विश्वविद्यालय में दिन के सभी प्रहरों में शंका समाधान का सत्र निरंतर चलता रहता था। इस विश्वविद्यालय में वेद वेदांग की भी पढ़ाई निरंतर होती थी। व्याकरण हो, दर्शन शास्त्र हो, शल्य विद्या हो, शल्य चिकित्सा हो, ज्योतिष हो, योग शास्त्र हो या चिकित्सा शास्त्र हो, यह सभी विषयों का इस पाठ्यक्रमों में सम्मिलित था। यहाँ खगोल शास्त्र के अध्ययन के लिए एक विशेष विभाग निर्माण किया गया था और नालंदा के खुदाई में जो अनेक कांस्यों की मूर्ति मूर्तियां मिली है, इसके आधार पर यह भी अनुमान लगाया जाता है कि विद्वान कहते हैं कि संभवतः यहाँ पर धातु निर्मिति या धातु की मूर्तियां बनाने का विज्ञान और उसके संदर्भ में अध्ययन यहाँ पर निरंतर चल रहा था। अब नालंदा विश्वविद्यालय के एक विशालकाय ग्रंथालय के बारे में भी हम जान लेंगे। नालंदा विश्वविद्यालय में सहस्त्रों विद्यार्थियों और आचार्यों के अध्ययन के लिए नौ ताल का एक विराट पुस्तकालय था।
इस पुस्तकालय में तीन लाख से अधिक पुस्तकों का संग्रह किया गया था। इस पुस्तकालय में सभी विषयों से संबंधित पुस्तकें वहाँ उपलब्ध होती थी। यह पुस्तकालय तीन भवनों में स्थित था और इन तीन भवनों के नाम भी अत्यंत अभ्यासपूर्ण रखे गए थे, रत्नरंजक, रत्नोदधि तथा रत्नसागर। अब इस विश्वविद्यालय की वास्तु रचना कैसे थी वह अभी हम समझ लेंगे। इस विश्वविद्यालय का जो इमारतें थी उसका निर्माण लाल पत्थरों से किया गया था। इसका पूरा अहाता यानी जो भी क्षेत्र था वो बड़ी और ऊंची दीवारों से घिरा हुआ था, जिसमें आने जाने के लिए केवल एक ही मुख्य दरवाजा था। उत्तर से दक्षिण की ओर एक मठों की कतार थी और उन मठों के सामने ही अनेक विहार और मंदिर भी वहाँ निर्माण किए गए थे। इन मंदिरों में अलग-अलग भगवानों की मूर्तियां भी स्थापित थी। इस विश्वविद्यालय के बीच में सात बड़े और 300 छोटे कमरे थे, जिसमें व्याख्यान हुआ करते थे, विद्यार्थियों को विविध विषयों पर सिखाया जाता था। और यहाँ पे जो मठ निर्माण हुए थे, वो जो मठ थे वो एक मंजिल से अधिक ही मंजिलों के थे। हर मठ में आंगन में एक कुआं बना हुआ था और यहाँ का जो सबसे बड़ा विहार था वो 203 फुट लंबा और एक फुट चौड़ा ऐसे क्षेत्र में विस्तार में था। यहाँ आठ बड़ी इमारतें, दस मंदिर और कई प्रार्थना सभा और अध्ययन कक्ष का निर्माण हुआ था। और कक्ष में सोने के लिए पत्थर के चबूतरे बने हुए थे। आज जैसे हमें कॉट या कुछ खटिया की आवश्यकता होती है तो उस समय कक्ष में निद्रा के हेतु पत्थर के चबूतरे बने हुए थे। और अध्ययन के लिए अगर दीपक जलाना है या पुस्तकें आदि रखना है तो उसके लिए अलग-अलग आले भी बने हुए थे। इसके अलावा परिसर में सुंदर बाग बगीचे तथा झील आदि भी इस विश्वविद्यालय के क्षेत्र में थे। आज भी हम इस विश्वविद्यालय के दो मंजिला इमारतों को अपने आंखों से देख सकते देख सकते हैं, क्योंकि उसके अवशेष अभी भी वहाँ पर है और उससे हम अनुमान लगा सकते हैं कि उस समय की जो संपूर्ण इमारतें थी उसका विस्तार और व्याप्ति कितनी है। अब विश्वविद्यालय की जो प्रबंधन समिति एवं उसका जो आर्थिक नियोजन वह कैसे होता था वह भी हम संक्षेप में जान लेंगे। इस संपूर्ण नालंदा विश्वविद्यालय का जो प्रबंधन का कार्य है वह कुलपति अथवा जो प्रमुख आचार्य थे उनके ही निगरानी में होता था। प्रमुख आचार्य भिक्षुओं द्वारा निर्वाचित होते थे।
इसमें कुलपति और दो परामर्श देने वाले जो सदस्य होते थे तो ये सभी का जो है कार्य प्रबंधन से संबंधित ही होता था। पहली समिति शिक्षा तथा पाठ्यक्रम संबंधित कार्य को जो देखरेख करती थी तो दूसरी समिति पूरे विश्वविद्यालय की आर्थिक और प्रशासनिक व्यवस्था की देखभाल करती थी। इस विश्वविद्यालय को 200 गाँव दान में मिले थे। इन्हीं 200 गाँवों से जो प्राप्त उपज और आय थी मतलब कर के इसमें जो वसूली होती थी तो इस 200 गाँव में से जो प्राप्त उपज और आय थी, इसमें से वहाँ पर जो सभी सहस्त्रों विद्यार्थी निवास के लिए आए थे, उनका भोजन, उनके वस्त्र, उनके निवास इत्यादि की व्यवस्था होती थी। अध्यापकों का अध्ययन, उनका निवास, उनका भोजन, ये सभी की व्यवस्था उसी गाँव के आय में से होती थी। और ये सबसे महत्व की बात है कि वहाँ पर प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों से किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं लिया जाता था। इस नालंदा विश्वविद्यालय की 800 वर्ष तक जब निरंतर अंतर्राष्ट्रीय ख्याति विश्व में होते रही, उसके बाद जब इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी नामक एक मुस्लिम तुर्क लुटेरा 1199 ईस्वी में जब आक्रमण करते करते नालंदा पहुँचा तो उसने इस विश्वविद्यालय को जलाकर नष्ट करके विश्वविद्यालय में पूर्ण विध्वंस कर दिया। इस कांड में हजारों जो दुर्लभ पुस्तकें थी वहाँ के ग्रंथालय में, पुस्तकालय में, वो सभी पुस्तकें जलकर राख सी हो गई। विश्वविद्यालय का जो महत्वपूर्ण दस्तावेज था वो पूर्णतः नष्ट किया गया। और कहा जाता है कि वहाँ पे इतने पुस्तकें थी कि बख्तियार खिलजी ने उसे आग लगाने के उपरांत तीन माह तक ये पुस्तकें धू धू करके जलती रही और उसके बाद ये ज्ञान संपदा नष्ट की गई। नालंदा की हजारों जलाई गई पुस्तकों के कारण उस समय भारतीय प्राचीन परंपरा का जो बहुत सा ज्ञान था वह विलुप्त सा हो गया। अन्यथा वह आज संपूर्ण विश्व को एक दीपस्तंभ बनकर दिशा दर्शन का कार्य कर सकता था। कुछ लोग ऐसे भी कहते हैं कि उसमें से जो कई अध्यापक थे और बौद्ध भिक्षुक थे, उन्होंने अपने वस्त्रों में कुछ पांडुलिपियां जो दुर्लभ थी उनको छुपाकर बचाकर वे वहाँ से भाग गए और उन्होंने वे तिब्बत की ओर जाकर वे वहाँ पे स्थापित हो गए। और कालांतर में इन्हीं दुर्लभ पांडुलिपियों के आधार पर, इन ज्ञान निधियों के आधार पर तिब्बत क्षेत्र को एक बड़ा बौद्ध धर्म और ज्ञान के बड़े केंद्र में परावर्तित होते हुए हमने देखा है।
आश्चर्य की यह बात है कि वह जो लुटेरा बख्तियार खिलजी था, वो केवल 200 घुड़सवारों के साथ नालंदा तक पहुँचा था और उस समय नालंदा विश्वविद्यालय में करीब करीब बीस हजार छात्र पढ़ रहे थे। निहत्थे और अहिंसक भिक्षुओं ने यह कभी कल्पना ही नहीं की थी कि उनके जीवन में कभी उनको इस विश्वविद्यालय की सुरक्षा की आवश्यकता भी करनी पड़ेगी। इस क्रूर तुर्कस्तान से आए हुए लुटेरे ने विश्वविद्यालय के आसपास जो रह रहे थे, जो बौद्ध थे, अनेक धर्माचार्य थे, अनेक भिक्षुक थे, उनका सारेआम कत्लेआम किया और उन्होंने इस क्षेत्र पर कब्जा कर लिया। खिलजी ने बिहार में चुन चुन कर उस समय जो सभी बौद्ध मठ थे, बौद्ध मठों को नष्ट कर दिया था और अनेक लोगों को इस्लाम कबूल करने के लिए बाध्य किया था, जबरन उनका धर्मांतरण किया था, तलवार की नोक पर धर्मांतरण किया था। तो इसके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि एक तरह से बौद्ध धर्म को मिटाकर इस्लाम का अभ्युदय भारत में हुआ था। अगर ऐसा कोई कहता है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि इतिहास इसका साक्षी है। बख्तियार खिलजी ये अत्यंत धर्मांध और मूर्ख था। उसने ताकत के मद के बल पर बंगाल पर अधिकार करने के उपरांत जब उसकी नज़र तिब्बत और चीन के तरफ गई और उस पर अधिकार करने का उसने प्रयास किया, यहाँ पे वो असफल हुआ और इस प्रयास में तिब्बत और चीन पर नियंत्रण लेने के प्रयास में उसकी संपूर्ण सेना नष्ट हो गई और उसे अधमरी हालत में देवकोट लाया गया। और दुर्भाग्य इतना कि देवकोट में उसका जो सहायक था अली मर्दान, उस सहायक मित्र अली मर्दान ने ही खिलजी की हत्या कर दिया था। बख्तियारपुर, जहाँ राक्षसी प्रवृत्ति के इस बख्तियार खिलजी को दफनाया गया, आज के दिन वह स्थान अब पीर बाबा की मजार बनकर वो एक इस्लाम का तीर्थ क्षेत्र बन चुका है। और दुर्भाग्य से कुछ मूर्ख, कुछ सेकुलर हिंदू भी उस लुटेरे और नालंदा का विध्वंस करने वाले बख्तियार खिलजी के मजार पर जाकर मन्नत मांगते हैं। यह हमारे देश का दुर्भाग्य है। सच्चा इतिहास ना बताना, झूठा इतिहास बताना, आक्रांताओं को गौरवान्वित करना, उनके अत्याचारों को न बताते हुए वे कितने अच्छे थे ये बताना, ऐसे ये अंग्रेज और हमारे भारत के सेकुलर काले अंग्रेजों के षड्यंत्रों के कारण आज हमारे ऊपर ही आक्रमण करने वाले, हमारे नालंदा, हमारे विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाले बख्तियार खिलजी के मजार पर जाकर हिंदू मन्नत मांगते हैं, भारतीय मन्नत मांगते हैं। यह इस देश का सबसे बड़ा दुर्भाग्य है, यह भी हमें समझ कर लेने की आवश्यकता है। और सबसे बड़ा दुर्भाग्य तो शासकीय स्तर पर जो हो रहा है उससे हमें ध्यान में आता है। शासन एक तरफ इस आक्रांता, ये जो लुटेरा था, उसकी मजार का वो संरक्षण कर रहा है और प्रत्यक्ष में इस सरकार को नालंदा विश्वविद्यालय का संरक्षण करना अपेक्षित है, वो शासन द्वारा नहीं हो रहा है।
जी सदगुरु डॉक्टर पिंगले जी, आपने अभी जो हमें यहाँ पर मार्गदर्शन किया तो सभी को यह ध्यान में आया होगा कि हमारा यह नालंदा विश्वविद्यालय कितना प्रगत था, उसका विस्तार कितने बड़ी मात्रा में था, वहाँ पर किस प्रकार से शिक्षा पद्धति थी, कैसे वहाँ पर व्यवस्था थी और उसका विध्वंस किस प्रकार से मुगल आक्रांतकाओं ने किया। तो इसके बारे में हमें सभी को यह स्पष्ट हुआ होगा। मेरा, अ, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि हमारे और भी ऐसे कौन से विश्वविद्यालय थे जो प्रख्यात थे, इसके माध्यम से विदेश से भी लोग वहाँ पर आकर पढ़ते थे, तो इसके बारे में भी आप हमें विस्तार से जानकारी दें।
अब इसके बाद हम विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय है उसके बारे में संक्षेप में जानकारी लेंगे। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के नामकरण के विषय में यह कहा जाता है कि विक्रम का अर्थ है पराक्रम, वीरता और शक्तिशाली होना, तथा शील का अर्थ है चरित्र, सद्वृत्ति और स्वभाव से संबंधित जो गुण है उसे शील कहा जाता है। तो तात्पर्य यही है कि इस जो विश्वविद्यालय का जो नाम रखा गया था कि विक्रमशिला, वह इसीलिए रखा गया था कि यहाँ से जो भी विद्यार्थी विद्या ग्रहण करके निकले वह विद्यार्थी बहुत ही वीर होना चाहिए और दृढ़ चरित्र वाले विद्वान बनकर ही निकलना चाहिए। यानी विक्रमशिला विश्वविद्यालय के नाम में ही उस विश्वविद्यालय का ध्येय और उद्देश्य स्पष्ट होता है कि आने वाले विद्यार्थी को वो कैसे निर्माण करना चाहते हैं। और वर्तमान के जो विश्वविद्यालय है वो भ्रष्ट या विवाद में घिरे हुए अनेक राज्यकर्ताओं के नाम से चल रहे हैं, जो कि कभी-कभी विद्यार्थियों को शर्मनाक भी लगता है। तो पुरातन विश्वविद्यालयों के नामकरण के पीछे का उद्देश्य और वर्तमान विश्वविद्यालयों के नामकरण का उद्देश्य, इसमें कितना फर्क है, इससे कई अधिक फर्क हमारे प्राचीन शिक्षा पद्धति में और वर्तमान शिक्षा पद्धति में है। और हमारी प्राचीन शिक्षा पद्धति वह अत्यंत प्रगल्भ उच्च अवस्था में थी, यह हमें समझ कर लेने की आवश्यकता है। अब विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना कब कैसे हुई वह अब हम समझ लेंगे। विक्रमशिला विश्वविद्यालय बिहार राज्य के भागलपुर जिले में स्थित था। इस विश्वविद्यालय की स्थापना पाल वंश के राजा धर्मपाल ने सन सत्रह, सन सात सौ पिचहत्तर से आठ सौ ईस्वी सन के बीच में करवाया था। और इतना ही नहीं, विश्वविद्यालय की स्थापना होने के बाद उसकी व्यवस्था के लिए सौ गांवों को भी विश्वविद्यालय को दान पत्र में लिख कर दे दिया था। इस सौ गांव से जो राजस्व मिलने वाला था, उस राजस्व के आय के आधार पर इस विश्वविद्यालय का आर्थिक व्यवहार चलता था। पाल वंश के राजा और शासक जो थे वे बौद्ध धर्म को मानते थे। पाल साम्राज्य मध्यकालीन भारत का एक महत्वपूर्ण साम्राज्य था। यह साम्राज्य 750 से 1174 ईस्वी तक चला था। यह पूर्व मध्यकालीन एक बड़ा राजवंश था। धर्मपाल ने अपने शासनकाल में अपने साम्राज्य का बहुत ही विस्तार किया था। राजा धर्मपाल द्वारा बिहार में बहुत सारे मठों का निर्माण भी करवाया गया था। उसने प्रसिद्ध विश्वविद्यालय विक्रमशिला की जब स्थापना करवाई थी, तब इस विश्वविद्यालय को नालंदा विश्वविद्यालय के समकक्ष माना जाता था, इतना उसका भव्य निर्माण था। तो फिर विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विस्तार क्या था वह भी हम समझ लेंगे। यह विश्वविद्यालय सम सौ एकड़ जो भूमि थी उससे अधिक भूभाग पर फैला हुआ था। यहाँ पर लगभग 160 विहार थे। विश्वविद्यालय में लगभग 100 से अधिक शिक्षकों की निवासी व्यवस्था थी। इस विश्वविद्यालय में अनेक जो विद्वान थे, जैसे रक्षित, विरोचन, ज्ञानपद, बुद्ध, जेतीर, रत्नाकर, शांति, ज्ञानश्री, मित्र, रत्न, व्रज एवं अभ्यंकर आदि नाम के कुछ प्रसिद्ध यहाँ पर विद्वान थे। इस विश्वविद्यालय में बौद्ध धर्म एवं दर्शन के अतिरिक्त न्यायशास्त्र, तत्वज्ञान और व्याकरण का भी अध्ययन करवाया जाता था। इस विश्वविद्यालय में सबसे सुप्रसिद्ध जो विद्वान थे भिक्षु दीपांकर श्री ज्ञान अतीश, इनको जाना जाता था। इन्होंने लगभग 200 ग्रंथों की रचना किया था। ग्यारहवीं सदी में जब तिब्बत के राजा के निमंत्रण पर वे जब तिब्बत गए थे तो तिब्बत में बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में इनका अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान था, ऐसे माना जाता है। इस विश्वविद्यालय में विदेश से भी अध्ययन हेतु छात्र आया करते थे। विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय था, इसमें तिब्बत से आने वाले छात्रों की संख्या सर्वाधिक थी। विक्रमशील विश्वविद्यालय में उसके परिसर में छह महाविद्यालय थे और प्रत्येक में एक केंद्रीय कक्ष तथा तथा 108 अध्यापक हुआ करते थे। केंद्रीय कक्ष को विज्ञान भवन कहा जाता था। प्रत्येक महाविद्यालय में एक भव्य प्रवेश द्वार होता था तथा प्रत्येक प्रवेश द्वार पर एक एक द्वार पंडित बैठता था। द्वार पंडित द्वारा परीक्षण किए जाने के उपरांत ही किसी विद्यार्थी का महाविद्यालय में प्रवेश संभव था। कनक के शासनकाल में द्वार पंडित के जो प्रमुख थे, उनके नाम हमें आगे की तरह हमें मिलते हैं। पूर्व जो द्वार था, पूर्व द्वार में आचार्य रत्नाकर शांति इनका वहाँ पर निवास हुआ करता था। पश्चिम जो द्वार था, वहाँ पर बागेश्वर कीर्ति यानी वारणसेय इनका वहाँ पर स्थान हुआ करता था। उत्तर जो द्वार था, वहाँ पर नरोप तो दक्षिण द्वार पर प्रज्ञा, दक्षिण द्वार पर प्रज्ञा कर्मति इनका स्थान था। और प्रथम जो केंद्रीय द्वार था, वहाँ पर रत्नवज्र, जिन्हें कश्मीरी परंपरा से आए थे, और द्वितीय केंद्रीय द्वार था वहाँ ज्ञान श्री मिश्र, जो गौड़ीय परंपरा से आए थे, वहाँ पर उनका स्थान था। इस विश्वविद्यालय में अध्ययन के जो विशेष विषय थे, उसमें महत्व का विषय था वह व्याकरण, तर्कशास्त्र, मीमांसा, तंत्र, विधिवाद इत्यादि अनेक विषयों का वहाँ पर प्रमुखता से अध्ययन अध्यापन हो रहा था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय में जो शिक्षा का माध्यम था वह संस्कृत भाषा ही थी। विक्रमशिला विश्वविद्यालय में तात्कालिक समय में लगभग दस हजार विद्यार्थियों की शिक्षा की व्यवस्था होती थी और एक एक समय में दस हजार विद्यार्थी विश्वविद्यालय में अध्ययन कर रहे थे। अब सबसे महत्व की जो बात है कि विक्रमशिला जो विद्या विश्वविद्यालय है, उसका विध्वंस कैसे हुआ।
तो ये इस्लामी आक्रांताओं का सबसे बड़ा पाप है, यह हमें समझ लेने की आवश्यकता है। सन 1202 में जब मुसलमानों ने बिहार पर आक्रमण किया, इस्लामिक आक्रांताओं ने बिहार पर आक्रमण किया, तब नालंदा की तरह विक्रमशिला विश्वविद्यालय को भी पूर्ण रूप से नष्ट किया गया। इसमें भी बख्तियार खिलजी का ही नाम आता है। 1202 से 1203 इस कालावधि में विक्रमशिला महाविहार को नष्ट करके यहाँ पे जो एक विशाल पुस्तकालय था उसको उन्होंने आग लगा दिया। हजारों की संख्या में बौद्ध भिक्षुओं की हत्या कर दी गई। तबकात ए नासिरी इस पुस्तक में विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विध्वंस का एक विस्तृत वर्णन इस्लामी आक्रांताओं ने ही लिख के रखा हुआ है। लामा तारानाथ ने लिखा है कि यह तुर्क आक्रमणकारी जो था, इसने इस महाविहार को सुनियोजित पद्धति से नष्ट कर दिया। संपूर्ण महाविहार में उन्होंने आग लगा दिया था। वहाँ पर जो मंदिर थे, मंदिरों में जो मूर्तियाँ थी, उनके टुकड़े टुकड़े कर कर मूर्तियों को तोड़ दिया था। इन तुर्क आक्रमणकारियों ने इस महाविहार को विध्वंस करते करते इसके समीप ही जो महावीरों के ईंटें और पत्थरों से एक किले का निर्माण किया और उस किले में वे कुछ समय तक निवास कर रहे थे, वहाँ रुके थे, ऐसा भी स्पष्ट उल्लेख उनके इतिहास में आता है। और विक्रमशिला के परिसर में उत्खनन से जो प्राप्त भग्नावशेष हमें दिखते हैं, उससे यह स्पष्ट हमें ज्ञात होता है कि इस ज्ञान मंदिर को अत्यंत बर्बरतापूर्ण पद्धति से इस इस्लामी आक्रांताओं ने ध्वस्त किया था। जो बख्तियार खिलजी ने नालंदा को नष्ट किया था, उसी ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय को नष्ट करने का पाप किया था। जिस पद्धति से उसने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करके ग्रंथालय को जलाता था, उसी पद्धति से उसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय को भी नष्ट करके ग्रंथालय को जलाया था। हजारों बौद्ध भिक्षुओं को कत्लेआम करके बहुत से लोगों का उसने धर्मांतरण किया था। तो एक तरह से ये इस्लामी आक्रांता भारत की प्राचीन शिक्षा पद्धति, प्राचीन गुरुकुल पद्धति, प्राचीन ज्ञान संपदा और उससे संबंधित जो ग्रंथ थे उसके विध्वंस के लिए कारणीभूत थे। और इसी के कारण इसके बाद धीरे-धीरे शिक्षा में, धीरे-धीरे अनुसंधान में, प्राचीन विज्ञान के प्रगति में धीरे-धीरे भारतीय पिछड़ते पिछड़ते ये इस्लामिक आक्रांताओं के काल और अंग्रेजी आक्रांताओं के काल में भारत के पतन का, भारत के अधोगति का इतिहास शुरू हुआ।
और यह बर्बरता का इतिहास सिखाने के बजाय भारत ये पिछड़े हैं, जंगली लोग हैं, हाथी और सर्पों की पूजा करने वाले रांटी लोग हैं, ऐसे जो अपप्रचार करने का जो ये षड्यंत्र है, ये प्रत्यक्ष में इस्लाम आक्रांता और ब्रिटिश आक्रांताओं के पाप को छिपाने का एक षड्यंत्र है। और इसलिए हमें सच्चे इतिहास को अभी पुनर्स्थापित करने की आवश्यकता है। सच्चा इतिहास सबसे पहले भारतीयों के सामने और फिर विश्व के सामने रखने की आवश्यकता है और इसके लिए हमको सभी को संगठित प्रयास करने की आवश्यकता है। अभी हम अगले जो विश्वविद्यालय की जानकारी ले रहे हैं उसे उदंतपुरी या उदंडपुरी ऐसे भी कहा जाता है। यह भी मूल बिहार से ही, बिहार क्षेत्र में ही था। ये उदंतपुरी जो विश्वविद्यालय है, यह नालंदा और विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय है उसके समकक्ष ही वो विख्यात था पूरे विश्व में। बिहार का जो नालंदा का विश्वविद्यालय है वहाँ से केवल 10 किलोमीटर की दूरी पर यह स्थित था। और कहा जाता है कि पाल वंश का जो नरेश धर्मपाल था उसने सातवीं शताब्दी में यहाँ भव्य विहार का उसने निर्माण किया था। तिब्बती परंपरा के अनुसार उदंतपुरी विहार की रचना थी और यह रचना प्रथम जो पाल थे नरेश गोपाल उसने करवाई थी। उदंतपुरी विश्वविद्यालय का उत्खनन का कार्य नहीं होने के कारण यह विश्वविद्यालय आज भी माँ धरती के गर्भ में दबा हुआ ही हमें मिलता है और इसी कारण बहुत कम लोग इस विश्वविद्यालय के इतिहास से परिचित है या इसकी चर्चा भी नाम मात्र ही होती है। अरब के जो लेखक है उसने इस विश्वविद्यालय की जो चर्चा है अदबंद इस नाम से किया है। लामा तारानाथ ने इस उदंतपुरी को उदयंतपुरी महाविद्यालय ऐसे कहा था। और ऐसे भी कहा जाता है कि जिस समय नालंदा विश्वविद्यालय अपनी पतन की ओर बढ़ रहा था उस समय इस विश्वविद्यालय की स्थापना किया और एक नई शिक्षा केंद्र की उत्थान की प्रक्रिया शुरू हुई थी। अब इसका विस्तार कैसे था, तो तिब्बती जो पांडुलिपियाँ उपलब्ध है उससे यह ज्ञान होता है कि इस महाविहार का जो संचालन है वो जो भार था वो भिक्षु संघ के हाथ में ही था। इस महाविद्यालय का जो संचालन किसी राजा के हाथ में नहीं था। उदंतपुरी की जो ख्याति है वो नालंदा और विक्रमशिला से अधिक बढ़ गई थी। तिब्बती इतिहासकारों के अनुसार उदंतपुरी विश्वविद्यालय में कम से कम बारह हजार छात्र एक समय शिक्षा लेते थे। विक्रमशिला के जो आचार्य श्री गंग, वह स्वयं इसी विश्वविद्यालय के छात्र भी रह चुके थे। इस विश्वविद्यालय में धर्मरक्षित, चंद्रकीर्ति और शीलरक्षित इस नाम के बड़े-बड़े प्रसिद्ध विद्वान भी थे। तिब्बत में सात सौ उनचास के ईस्वी में अचिंत्य विहार का निर्माण इसी ओदंतपुरी विश्वविद्यालय के प्रेरणा से लेकर तिब्बत में किया गया था। अब इसका विध्वंस कैसे हुआ? तो इस विश्वविद्यालय की बढ़ती ख्याति के कारण सन ग्यारह सौ सतानवे ईस्वी में फिर बख्तियार खिलजी का ध्यान इस महाविहार की ओर गया और जैसे उसने नालंदा और विक्रमशिला को नष्ट किया, उसी धरती पर इसने अपने आक्रमण का पहला जो निशाना बनाया था वह यही विश्वविद्यालय था। उसने इस विश्वविद्यालय को सर्वप्रथम चारों ओर से घेर लिया, जिससे भिक्षुगण काफ़ी क्षुब्ध हुए और जब उन्हें कोई उपाय नहीं दिखा तो वही भिक्षुगण स्वयं ही संघर्ष के लिए आगे आए थे। और इसका परिणाम यह हुआ कि अधिकांश जो भिक्षुगण थे उनको बख्तियार खिलजी की सेना ने मौत के घाट उतार दिया। कुछ बचे बुचे जो भिक्षु थे वह बंगाल और उड़ीसा की तरफ भाग गए और अंत में बख्तियार खिलजी ने इस विहार में आग लगवा दी और इसी तरह यह जो विद्या का मंदिर था वह सदा सदा के लिए समाप्त हो गया और अब उसके जो अवशेष है वो ज़मीन के अंदर हमें दिखाई देते हैं। और विश्वविख्यात होने के बाद भी बहुचर्चित न होना, चर्चा में न होना, ऐसा दुर्भाग्य इस विश्वविद्यालय को प्राप्त हुआ है। अब इसके बाद हम जो विश्वविद्यालय की जानकारी लेने वाले हैं उसको सोमपुरा विश्वविद्यालय कहा जाता था। सोमपुरा इस विश्वविद्यालय की स्थापना पाल वंश के ही राजाओं ने किया था। तो हमें यह ध्यान में आता है कि ये जो पाल वंश के राजा थे वे शिक्षा के बड़े पुजारी थे और उन्होंने बड़े-बड़े शिक्षा केंद्रों की स्थापना किया था। इसे सोमपुरा महाविहार के भी नाम से जाना जाता था। यह विश्वविद्यालय वर्तमान जो बांग्लादेश का जो नौगांव जिला है उसमें स्थित था। इसे 1950वीं ईस्वी में यूनेस्को ने विश्व विरासत विरासत जो स्थल है यानी आर्कियोलॉजिकल जो मॉन्यूमेंट है उसका उन्होंने दर्जा दिया था। सोमपुरा जो महाविहार है वह नालंदा विश्वविद्यालय की परंपरा पर आधारित एक दूसरा विश्वविद्यालय था जो वर्तमान बांग्लादेश में स्थापित था। दोनों विश्वविद्यालयों के स्थापत्य में भी समाना थी, समानता थी। इसका मतलब उसके निर्माण विधि और यहाँ से लेकर बहुत सी बातों में समानता थी। आठवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी के बीच 400 वर्ष तक यह विश्वविद्यालय अत्यंत विश्वविख्यात और प्रसिद्ध था।
यह भव्य विश्वविद्यालय लगभग 27 एकड़ में भूमि पर फैला था। इस विश्वविद्यालय में बौद्ध शिक्षा के नीति मूल्यों के आधार पर मानव जाति के विकास के साथ विज्ञान के विषय निःशुल्क पढ़ाए जाते थे। लगभग 8,500 छात्रों के लिए यहाँ सभी प्रकार की सुविधाएँ उपलब्ध थी। ऐसे यह विश्वविद्यालय की ख्याति थी। अब जो अगले विश्वविद्यालय के बारे में हम जानने वाले हैं उसे पुष्पगिरी विश्वविद्यालय कहा जाता है। वर्तमान उड़ीसा राज्य के कटक के पास जो जाजपुरा जिला है, इस जिले में यह पुष्पगिरी विश्वविद्यालय स्थित था। चीनी यात्री युआन सांग ने छः सौ उनचालीस के ईस्वी में इस विश्वविद्यालय को प्रत्यक्ष देखा था और अपने प्रवास वर्णन में उसने इसे पुष्पगिरी महाविहार के नाम से वर्णित किया था। मध्यकाल में तिब्बती लेखकों ने भी इसका उल्लेख अपने लिखान में किया था और उसका प्रमाण हमें मिलता है। नागार्जुन कोंडा के अभिलेख में इस महाविहार का भी स्पष्ट उल्लेख हमें मिलता है। इस विश्वविद्यालय की स्थापना तीसरी शताब्दी में कलिंगा राजाओं ने कराई थी। उड़ीसा क्षेत्र में कलिंगा राजाओं का आधिपत्य था और उन्होंने ही तीसरी शताब्दी में इसकी स्थापना किया था। 800 वर्ष तक, यानी तीसरी शताब्दी से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी तक इस विश्वविद्यालय का जो विकास था वो अपने आप में चरम स्थिति में था, सर्वोच्च स्थिति में था। इस विश्वविद्यालय का परिसर तीन पहाड़, ललितगिरी, रत्नगिरी और उदयगिरी, इसके बीच में जो क्षेत्र था उसमें फैला हुआ था। इन तीनों पहाड़ियों के उत्खनन में पगोड़ा के अवशेष, नक्शीदार पत्थर के प्रवेश द्वार तथा रहस्यमय बौद्ध प्रतिमाएँ भी वहाँ पर मिलती है। तो ऐसे संक्षेप में इस विश्वविद्यालय का यह इतिहास है। अब अगला जो विश्वविद्यालय हम जानने वाले हैं उसे जगदल विश्वविद्यालय ऐसे कहा जाता है। ग्यारहवीं सदी के जगदल महावीर के मूल स्थान का कई वर्षों तक पता लगाया नहीं जा सका था। पुरातत्व विभाग से, पुरातत्व विभाग को इससे जुड़े प्राचीन जो खंडर है वह केवल नौगांव जिले में ही मिले थे और यह स्थान पहाड़पुर के समीप वर्तमान जो बांग्लादेश है वहाँ पर स्थित था। पिछले एक दशक में यूनेस्को के तत्वाधान में जो उत्खनन उस क्षेत्र में किया गया उससे यह सिद्ध हो गया कि इस स्थान पर पहले एक महाविहार स्थापित था। पाल वंश के राजा के शासनकाल में ही चार शताब्दियों के दौरान में उत्तर पूर्वी भारत में जो प्राचीन बंगाल से लेकर मगध के बीच की जो बड़ी मठों की संख्या थी, वहाँ।
यह विहारों को स्थापना किया गया था और कहा जाता है कि धर्मपाल ने स्वयं पचास विहारों की स्थापना किया था, जिसमें विक्रमशिला भी सम्मिलित था, जो उस समय का एक प्रमुख विश्वविद्यालय करके उभर के आया था। जगदाल महाविहार यह सब पाल शासकों द्वारा बनवाया गया था और यह सबसे बड़ा उनका निर्माण का एक कार्य था। और तिब्बती स्रोतों के अनुसार जो पांच बौद्ध विहार सबसे अधिक प्रसिद्ध थे, उदाहरण के तौर पर नालंदा, विक्रमशिला, उदंतपुरी, सोमपुरी और जगदल, ये पांचों महाविहार राजकीय संरक्षण के अंतर्गत थे और वे आपसी समन्वय से ही चलाए जा रहे थे। जगदल महाविहार वज्रयान बौद्ध धर्म के लिए एक विशेष महत्व का था। यह विद्यापीठ अवलोकितेश्वर को उन्होंने समर्पित किया था। यह विश्वविद्यालय भी नालंदा की परंपरा पर ही आधारित था। एक तरह से नालंदा श्रृंखला के ही यह सब विश्वविद्यालय थे। प्रसिद्ध जो काश्मीरी विद्वान शाक्य श्रीभद्र थे, जो स्वयं नालंदा विश्वविद्यालय के एक अंतिम विद्वानों में से थे, उन्होंने नालंदा, विक्रमशिला और उदंतपुरी विश्वविद्यालय के ध्वस्त होने के उपरांत यहाँ प्रवेश लिया था। कहा जाता है कि सन 1204 में वो जगदल से तिब्बत आगे भाग गए थे। इतिहासकार सुकुमार दत्त ने जगदल के अंतिम विनाश को अस्थायी रूप से 1207 ईस्वी इस वर्ष को माना है। और समग्र दृष्टि से देखें तो ऐसे लगता है कि यही आखिरी महाविहार था। वर्ष 1999 में जगदल को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में सम्मिलित करके लिया गया है और इसे अस्थायी स्थल के रूप में प्रस्तुत किया गया है। अभी प्राचीन शिक्षा परंपरा में जो एक विश्वविख्यात हमारा विश्वविद्यालय था, नागार्जुन कोंडा विश्वविद्यालय, जो हमारे दक्षिण भारत में स्थित था, अब उसकी भी हम जानकारी लेंगे। नागार्जुन कोंडा यह आंध्र प्रदेश राज्य के नलगोंडा जिले में स्थित एक ऐतिहासिक नगर है। भाग्यलक्ष्मी नगर, जिसे हम हैदराबाद कहते हैं, उससे 100 मील दक्षिण पूर्व की ओर स्थित नागार्जुन कोंडा यह एक प्राचीन स्थान है। यह स्थान प्रसिद्ध आचार्य नागार्जुन, जो द्वितीय शताब्दी के एक आचार्य थे, उन्हीं के नाम से यह प्रसिद्ध है। प्रथम शताब्दी में यहाँ सातवाहन राजा या सातवाहन नरेशों का राज्य था। हाल नामक जो सातवाहन राजा ने नागार्जुन के लिए श्री पर्वत शिखर पर एक विहार बनवाया था। यह स्थान बौद्ध धर्म की महायान शाखा का भी लंबे समय तक एक प्रचार केंद्र रहा था।
सात वाहनों के पश्चात इक्ष्वाकु नरेशों ने यहाँ राज्य किया। नागार्जुन कोंडा इक्ष्वाकु राजाओं के समय अत्यंत सुंदर एक नगर था। यहाँ पर उत्खनन में शैव मत के आधार पर भी कुछ प्रमाण हमें प्राप्त हुए हैं। कृष्णा नदी के तट पर स्थित तथा चतुर्दिक पर्वत मालाओं से ये परिवृत्त यह नगर प्राकृतिक सौंदर्य से अत्यंत संपन्न था और साथ ही अभेद्य दुर्ग के भांति यह सुरक्षित भी था। नागार्जुन कोंडा से प्राप्त अभिलेखों से हमें यही ज्ञान मिलता है कि पहली शताब्दी ईस्वी में भारत का चीन, यूनानी जगत तथा श्रीलंका से हमारा संबंध प्रस्तापित था। तो संक्षेप में हमने इस विश्वविद्यालय के बारे में यह जानकारी जान लिया। अब जो हम अगले विश्वविद्यालय की जानकारी लेने वाले हैं, वो हमारे उत्तर क्षेत्र के कश्मीर प्रांत का है। शारदा पीठ विश्वविद्यालय इस नाम से कश्मीर प्रांत का यह विश्वविद्यालय था और प्राचीन काल से ही धर्म और शिक्षा का कश्मीर यह एक प्रधान केंद्र ही रहा था। ईस्वी सन पूर्व दो में अशोक के साम्राज्य में स्थापित प्राचीन शारदा पीठ लगभग पाँच पाँच हजार वर्ष पुराना एक सुंदर मंदिर है। विद्या की अधिष्ठात्री हिंदू जो देवी है माँ सरस्वती, उसको समर्पित यह मंदिर है और यह अध्ययन का एक अत्यंत प्राचीन और प्रख्यात केंद्र था। शारदा पीठ भारतीय उपमहाद्वीप में सर्वश्रेष्ठ मंदिर और विश्वविद्यालय में से एक हुआ करता था। प्रारंभ में यह शैव मत का एक प्रमुख केंद्र था और वर्तमान का यह जो शारदा पीठ है, हमारा विश्वविद्यालय है, यह जो हमारा कश्मीर है जिसको पाकिस्तान ने आक्रमण करके लिया है, तो पाक व्याप्त कश्मीर में यह अभी स्थित है। मुजफ्फराबाद से 160 किलोमीटर दूरी पर यह स्थित है। शारदा पीठ को वहाँ के लोग शारदा पीठम भी कहते हैं। यह नीलम घाटी में स्थित शारदा मंदिर के समान ही यह एक स्थान है और शारदा पीठ केवल हिंदुओं के लिए नहीं अपितु बौद्ध धर्म के लिए भी एक अहम पीठ है। यहाँ से ही कश्मीर के इतिहास ग्रंथ राजतरंगिणी के लेखक कल्हण और आदिशंकर जैसे जैन दार्शनिक निकले थे।
कनिष्क के शासनकाल के समय शारदा मध्य एशिया में सबसे बड़ा एक शैक्षणिक संस्थान था। इस संस्थान में धर्म के अतिरिक्त इतिहास, भूगोल, संरचना विज्ञान, तर्क एवं दर्शन शास्त्र इत्यादि विषयों की शिक्षा यहाँ पर दी जाती थी। इस विश्वविद्यालय में उन्होंने अपने एक स्वयं की लिपि भी विकसित की गई थी, जिसे वे शारदा लिपि के नाम से जाना जाता है और वर्तमान में भी कुछ जिज्ञासु यह शारदा लिपि का अध्ययन करके सीखने का प्रयास कर रहे हैं। उस समय इस विश्वविद्यालय में 500 से अधिक छात्र पढ़ते थे। इस विश्वविद्यालय में विश्व के सबसे बड़े पुस्तकालय का भी स्थान था। कश्मीर के स्थानीय गांव वाले आज भी इसे शारदा विश्वविद्यालय के रूप में ही देखते हैं। शैव संप्रदाय के जनक कहे जाने वाले आद्य शंकराचार्य और वैष्णव संप्रदाय के प्रवर्तक जो रामानुजाचार्य है, वह दोनों यहाँ पर आए थे और वो दोनों ने ही यहाँ पर महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ प्राप्त की थी। शंकराचार्य यही सर्वज्ञ पीठम पर बैठे तो रामानुजाचार्य ने यहाँ पर श्री विद्या का भाष्य प्रवर्तित किया। तो शारदा पीठम, कश्मीर स्थित जो शारदा पीठम है, जो वर्तमान में पाक व्याप्त कश्मीर में बसा हुआ है, वह भी हमारा एक प्राचीन शिक्षा का एक बड़ा केंद्र था। अब दक्षिण के एक विश्वविद्यालय की तरफ हम जाएंगे, कांचीपुरम विश्वविद्यालय। दक्षिण के तमिलनाडु के राज्य में स्थित कांची तथा कांचीपुरम को दक्षिण भारत की काशी ही कहा जाता है। महाभारत के समय में भी कांची अस्तित्व में थी। ईस्वी सन पूर्व तीसरी शताब्दी में महर्षि पतंजलि ने अपने ग्रंथ महाभाष्य में कांची का उल्लेख किया है, ऐसे प्रमाण हमें मिले हैं। तीसरी शताब्दी ईस्वी में कांची पल्लव राजवंश की राजा की राजधानी बनी। पल्लव राजाओं के कारण वहाँ संस्कृत भाषा और साहित्य के अध्ययन के लिए यह नगरी विख्यात हुई। चौथी शताब्दी ईस्वी में कालिदास ने भी इस नगरी का उल्लेख अपने साहित्य में किया है। पांचवी शताब्दी तक कांची में बौद्ध विचार खूब फूला फला था। आचार्य आर्यदेव कांची में ही पढ़े थे। कांचीपुरम का जो पल्लव राजकुमार बाद में जो बौद्ध भिक्षु बोधिधर्मन बना था, ऐसे कहा जाता है कि इसी ने शाओलिन कुंगफू यह स्वसंरक्षा प्रणाली का स्व स्वसंरक्षा करने वाले एक पद्धति का विकास करके उसकी स्थापना किया था। पल्लव राजा द्वारा जैन मत स्वीकार जाने के कारण वहाँ जैन मत का भी प्रचुर मात्रा में प्रचार हुआ था। छठी शताब्दी ईस्वी में नयनार तथा अलवार संतों के उदय के साथ पल्लव राजाओं ने पुनश्च हिंदू धर्म में प्रवेश किया। ग्यारहवीं शताब्दी में रामानुज के प्रभाव के कारण वहाँ पर वैष्णव मत का प्रभाव बढ़ा। हिंदू धर्म में कांची को सप्तपुरी नामक सात बड़ी धार्मिक नगरियों में सम्मिलित किया गया है और इसमें यह मान्यता है कि कांची में मृत्यु होने पर मोक्ष की प्राप्ति होती है। जैसे काशी में मृत्यु होने पर मोक्ष की प्राप्ति होती है, वैसे ही कांची में मृत्यु होने पर मोक्ष प्राप्ति होती है, ऐसे यहाँ की मान्यता है। चोल वंश तथा पांड्य वंश के शासनकाल में कांची दक्षिण भारत की विख्यात शिक्षा का केंद्र बनी रही। वहाँ पर उत्तर भारत से अनेक विद्यार्थी अध्ययन हेतु आते थे और शिक्षा प्राप्त करके वापस वे अपने क्षेत्र में जाते थे। तो कांची विश्वविद्यालय का इतना बड़ा एक इतिहास है, परंतु यह इतिहास वर्तमान में किसी को बताया नहीं जाता है। मुस्लिम आक्रांताओं के कारण और ध्वस्त होने के कारण तक्षशिला या नालंदा की चर्चा तो ज़रूर होती है, मगर उसके छाया छत्र में अन्य जो विश्वविद्यालय है वह एक अज्ञातवास में ही है, ऐसे दिखाई देता है। अभी हम दक्षिण के और एक विश्वविख्यात विश्वविद्यालय की जानकारी लेंगे, जिसे मणिखेत विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। मणिखेत विश्वविद्यालय आज यह कर्नाटक राज्य में जो मलखेड़ा, जिसे मन्यखेड़ा या मनखेड़ा इस नाम से भी अपभ्रंशित किया जाता है, इस क्षेत्र में जो गुलबर्गा ज़िले में है वहाँ पे स्थापित था। नौवीं सदी में राष्ट्रकूट राजघराने की यह राजधानी थी। राजा अमोघ वर्ष ने बीदर के मयूरखंडी से यहाँ पर राजधानी स्थलांतर करके लाई थी। नृपतुंग अमोघ वर्ष के राज्य में यह एक बड़ा विद्या का केंद्र करके सामने आया, स्थापित हुआ। जैन परंपरा का यह मुख्य केंद्र था। यहाँ पर गणित के विद्वान महावीराचार्य आदि ने अनेक ग्रंथों का लेखन किया है। राष्ट्रकूट के उपरांत यहाँ पर चालुक्य, यादव, काकतीय ऐसे राजघरानों ने बाद में राज किया और उसके उपरांत यह पूरा क्षेत्र मुस्लिम शासकों के अधीन गया और यह विश्वविद्यालय समाप्त हो गया। तो एक तरह से जहाँ मुस्लिम आक्रांता गए, जहाँ यूरोपीय क्रिश्चियन आक्रांता गए, ब्रिटिश आक्रांता गए, उन्होंने वहाँ की पारंपरिक शिक्षा पद्धति हो, पारंपरिक ज्ञान पद्ध परंपरा हो, पारंपरिक विज्ञान परंपरा हो, पारंपरिक संस्कृति या धर्म परंपरा हो, उसको नष्ट करने का ही पाप किया है और उनकी ऊपरी उथल ऐसे शिक्षण परंपरा या शिक्षण पद्धति या उनकी पंथ परंपरा को स्थापित करने का प्रयास किया है। तो भारत के इतिहास में मुगल और इस्लामी आक्रांता और ये क्रिश्चियन या ब्रिटिश आक्रांता, यह एक ग्रहण के रूप में भारत के इतिहास में आए हैं, जिन्होंने पूर्व संस्कृति परंपरा को नष्ट करने का प्रयास किया था। मगर जैसे ग्रहण लगने के बाद ग्रहण छूटता भी है, उसी तरह से अभी भारत के पुनः उदय का काल आया है। संतों के कहने के अनुसार ये जो पश्चिमी शिक्षा पद्धति हो, पंथ संस्कृति परंपरा हो, या आक्रांता मुगल या इस्लामी पंथ परंपरा का आक्रमण हो, उसका अंधेरा, अज्ञान का अंधेरा भी दूर होके भारत के पुनर्निर्माण की प्रक्रिया, पुनरुत्थान की प्रक्रिया, भारत के विश्वगुरु बनने की प्रक्रिया, भारत को पुनश्च हिंदू राष्ट्र बनने की प्रक्रिया अवतारी संत महंतों के मार्गदर्शन में चल रही है और वही भारत को पुनर्वैभव प्राप्त करके देगी, ऐसा निश्चित हमें लगता है। और अब हम अगला जो विश्वविद्यालय देख रहे हैं उसे काशी या वाराणसी विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। हम सब काशी से अत्यंत परिचित है। उपनिषद काल से ही यह प्रतिष्ठित एक शिक्षा केंद्र के रूप में विकसित हुआ था। ब्रह्मज्ञानी राजा अजातशत्रु के समय में वाराणसी उपनिषद ज्ञान के लिए एक अत्यंत सुविख्यात केंद्र बना हुआ था। काशीराज जो अजातशत्रु थे, वे उनसे शिक्षा ग्रहण करने के लिए दूर देशों से विद्यार्थी आकर उपनिषदों की ओर ज्ञान प्राप्त करने के लिए प्रयत्नरत होते थे। तेईसवें जो जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ जी थे, वे काशी के राजा अश्वसेन के पुत्र थे। उस समय में काशी में वैदिक धर्म के साथ साथ जैन दर्शन का भी वह केंद्र बना हुआ था। वैदिक दर्शन, ज्ञान, तर्क और शिक्षा में काशी एक अत्यंत अग्रणी शहर था। तक्षशिला के भांति काशी में भी वेदों के अतिरिक्त अठारह शिल्प शास्त्रों के संदर्भ में शिक्षा दी जाती थी। महात्मा बुद्ध के समय में काशी पूर्व भारत का निस्संदेह सबसे बड़ा सांस्कृतिक केंद्र करके स्थापित था और संभवतः इसीलिए भगवान बुद्ध ने भी वाराणसी के निकट सारनाथ में ही सर्वप्रथम अपने मत का प्रचार आरंभ किया था और तब से सारनाथ एक बौद्ध धर्म का तथा बौद्ध शिक्षा का एक प्रमुख केंद्र करके धीरे धीरे उभर के आया। मौर्य सम्राट अशोक ने सारनाथ को समृद्ध बनाने की पूरी तरह चेष्टा किया था। चाहे धन से हो या राजकीय छत्र छाया से हो, सारनाथ को उन्होंने स्थापित करने के लिए यथाशक्ति प्रयास किया था। बौद्ध भिक्षुक हुएन सांग ने काशी के विहार, स्तूप और भवनों का वर्णन किया है। उसके अनुसार यहाँ कई मंजिला भवन थे।
इससे यही स्पष्ट होता है कि मूलतः काशी वैदिक परंपरा का शहर था। कालांतर के बाद जब वहाँ के राजा के पुत्र ने ही जैन या जैन धर्म स्वीकारा तो वहाँ पर जैन परंपरा का भी अध्ययन या प्रभाव बढ़ा था। और जब भगवान बुद्ध ने सारनाथ के यहाँ बौद्ध धर्म का प्रसार का और फिर शिक्षा का केंद्र बनाया तो वहाँ से एक तीसरा बौद्ध चिंतन की धारा वहाँ शुरू हो गई। तो एक तरह से काशी यह उस समय वैदिक, जैन और बौद्ध तीनों धाराओं का एक मुख्य केंद्र था। परंतु जब बाद में बौद्ध काल का ह्रास होने के उपरांत काशी पुनश्च एक वैदिक धर्म का मुख्य केंद्र करके स्थापित हुई थी। तो काशी में वेद, वेदांग, इतिहास, पुराण, ज्योतिष, कल्प एवं शिल्प की शिक्षा इत्यादि अनेक विषयों पर वहाँ पर अध्ययन होने लगा था। दसवीं सदी में अलबिरूनी जब भारत के प्रवास में आया और हिंदू शास्त्र को जानने के लिए जब वह काशी नगरी गया था तो उस समय गढ़वाल वंश के राजाओं ने काशी को एक महत्व का शिक्षा केंद्र करके स्थापित किया था। और इतना ही नहीं तो गढ़वाल वंश ने अपनी दूसरी राजधानी के रूप में काशी को मान्यता दिया था। प्रसिद्ध जो कश्मीरी कवि है श्री हर्ष, वह गढ़वाल शासक विजयचंद्र का सभासद थे। उसने काशी में रहकर नैषध चरित इस ग्रंथ की रचना किया था। ग्यारहवीं शताब्दी में मुस्लिम आतंक के कारण पंजाब से बहुत से पंडित उत्तर तथा उत्तर पूर्व की तरफ स्थानांतरित हुए थे, तो उसमें से कुछ काशी क्षेत्र में भी आए थे। और ईस्वी सन 1200 में वाराणसी जो हमारी पवित्र नगरी है वह मुस्लिम साम्राज्य के आधिपत्य में चले गई और इसका बुरा प्रभाव काशी के शिक्षा पर पड़ा है। और इतने बुरे परिस्थिति में भी बनारस शिक्षा केंद्र के रूप में अपना जो अस्तित्व था वो एन केन प्रकारेण उसने बचा के रखा था। मगर उपरोक्त तो इतिहास से हमें यही पता चलता है कि प्राचीन काल से ही काशी यह शहर पठन पाठन के लिए अत्यंत प्रसिद्ध और एक बड़ा शिक्षा केंद्र था। यहाँ प्राचीन काल से ही गुरुकुल परंपरा चलकर आ रही थी। बौद्ध धर्म के उदय एवं विकास के साथ ही देश के विभिन्न भागों में मठों एवं विहारों का निर्माण हुआ था और जिनमें से अनेक महाविहार और कालांतर में महाविश्वविद्यालय में विकसित हुए थे।
इस प्रकार आधुनिक विश्वविद्यालय की संकल्पना को जन्म देने का श्रेय हमारी वैदिक परंपरा और सनातन धर्म के राजाओं को जाता है, जो बाद में जिसका अनुनय बौद्ध धर्मों के राजाओं ने करके वो परंपरा को आगे जारी रखा था। पालवंश के राजाओं ने इन शिक्षण संस्थाओं को संरक्षित और पोषित भी किया था। सम्राट अशोक, जो मूलतः हिंदू परंपरा वैदिक धर्म का अनुयायी था, जो बाद में बौद्ध बना था और गुप्तकालीन शासकों ने भी इन विश्वविद्यालय को समृद्ध बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। मुस्लिम आक्रमणकारियों के सतत आक्रमणों ने इन शिक्षा केंद्रों का, विश्वविद्यालयों का अस्तित्व ही समाप्त करके भारत को हजारों वर्ष पीछे ढकेल दिया। बख्तियार खिलजी ने अपने इस्लाम धर्म के प्रसार के साथ उसने जो बहुसंख्यक हिंदू थे या बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, उनको नष्ट करने के साथ साथ सुनियोजित पद्धति से इन विश्वविद्यालयों को, शिक्षण परंपराओं को, शिक्षण संस्थाओं को नष्ट कर दिया था। आज हम इनकी गौरव गाथा सुन रहे हैं, इसके प्रमाण के स्वरूप में कुछ जगह हम भग्नावशेष देख सकते हैं, परंतु यह भारत के लाखों वर्ष के इतिहास का एक काला पन्ना है जिसने भारत की प्राचीन शिक्षा पद्धति, गुरुकुल परंपरा, प्राचीन विज्ञान, धर्म विज्ञान, खगोल शास्त्र, गणित या जो सभ्यता और संस्कृति भारत में विकसित हुई थी, उसको नष्ट करने का जो प्रमाण हमें इसमें मिला है, यह अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है। तो यह जो सच्चा इतिहास है, यह पुनश्च भारत के पाठ्य पुस्तकों के क्रमिक अभ्यासक्रम में लाकर वस्तुस्थिति, सत्यता अवगत कराना आवश्यक है, ऐसे मुझे लगता है। अब जो अन्य विश्वविद्यालय थे उसके बारे में भी हम संक्षेप में जान के लेंगे। आठवीं शताब्दी ईस्वी में परमार वंश की जो राजधानी धारा नगरी थी, यह विद्या और ज्ञान का एक प्रधान केंद्र करके स्थापित हुई थी। राजा मुंज के शासनकाल में धारा नगरी हिंदू धर्म एवं शिक्षा का प्रधान केंद्र बनी। परमार शासक सम्राट भोज के द्वारा स्थापित सरस्वती मंदिर एवं भोजशाला विश्वविद्यालय के रूप में आज भी विश्वविख्यात है। इसके अतिरिक्त उसने अनेक विद्यालयों की स्थापना भी की थी। राजा भोज स्वयं राजनीति, दर्शनशास्त्र, ज्योतिष, वास्तु, काव्य, साहित्य, व्याकरण आदि अनेक विषयों के प्रकाट्य पंडित थे। उसने राजमृगांक, विद्वज्जन मंडल, समरांगण सूत्रधर, कुर्मशतक आदि अनेक ग्रंथों की स्वयं रचना किया था। राजा भोज की मृत्यु पर एक कवि ने कहा था, अद्य धारा निराधारा निरालंबा सरस्वती पंडित खंडिता सर्वे भोजराजे दिवंगते। अर्थात राजा भोज की मृत्यु होने से धरती आधारविहीन हो गई है, सरस्वती अवलंबविहीन हो गई है और पंडित खंडित हो गए हैं। यानी राजा भोज के गुण गौरव में यह वाक्य उस कवि ने लिखा था। अब दूसरी जो एक विश्वविद्यालय की कहानी है वो कन्नौज विश्वविद्यालय के संदर्भ में है। कन्नौज नगर का प्रथम उल्लेख रामायण में हमें मिलता है। इसका मूल नाम कन्याकुब्ज था तथा यह ब्राह्मणों का बड़ा केंद्र था। महाभारत में भी इसका उल्लेख कई बार हुआ है। वर्तमान में उत्तर उत्तर प्रदेश के कानपुर क्षेत्र में यह स्थान आता है। महर्षि पतंजलि ने भी कन्नौज नगरी का उल्लेख किया है। पांचवी शताब्दी ईस्वी में कन्नौज गुप्त साम्राज्य के एक प्रमुख नगरों में से एक नगर था। इस काल में वहाँ पर अनेक मंदिरों का निर्माण भी हुआ था। इतना ही नहीं तो वह एक हिंदू शिक्षा केंद्र का एक प्रमुख केंद्र करके भी प्रस्थापित हुआ था। छठी शताब्दी में हुणों के आक्रमण में इस नगर का पूरा वैभव नष्ट हो गया। सातवीं शताब्दी में हुआनसांग ने कन्नौज के संदर्भ में अपने प्रवास वर्णनों में उल्लेख किया कि वह एक हिंदू धर्म का प्रस्थापित केंद्र था और बौद्ध काल में वहाँ पे बौद्ध विहारों का भी निर्माण हुआ था, इसके संदर्भ में उसने उल्लेख किया है। और उसने यह भी कहा कि यह स्थान ऐसे स्थान था या हिंदू दार्शनिक और बौद्ध विद्वानों के बीच में यहाँ पर शास्त्रार्थ हुआ करते थे। सातवीं सदी से बारहवीं सदी तक कन्नौज एक प्रमुख शिक्षा केंद्र में से एक बना रहा था। ईस्वी सन 1018 में जब महमूद गजनी ने कन्नौज पर आक्रमण किया और वहाँ नगर को तथा वहाँ की जो शिक्षा संस्थाओं थी, विश्वविद्यालय थे, उनको बड़ी उसने हानि पहुंचाई थी। और इसके उपरांत वर्ष ग्यारह सौ चौरानवे में मोहम्मद गौरी ने जब कन्नौज पर पूर्ण अपना अधिकार प्राप्त कर लिया, उसके बाद कन्नौज की एक धार्मिक पहचान तथा एक शैक्षणिक महत्व जो था वह इन इस्लामी आक्रांताओं ने नष्ट करके एक इस्लामी तंत्र को वहाँ पे स्थापित किया। तो एक तरह से हिंदुओं का वंश विच्छेद, हिंदू परंपराओं का विच्छेद, हिंदू शिक्षा पद्धति का विच्छेद, हिंदू संस्कृति का विच्छेद, यह इस्लामी आक्रांताओं का सबसे बड़ा पाप है और ये इतिहास के सबसे बड़े वंश विच्छेद की घटना है। यह हमें समझने की आवश्यकता है।
और एक जो महत्व का हम विश्वविद्यालय की जानकारी लेना चाहते हैं वो अनिल पाटन विश्वविद्यालय। पूर्व मध्य युग में गुजरात के चालुक्य चालुक्य वंश की जो राजधानी अनिल पाटन थी, जो एक शिक्षा केंद्र के रूप में विख्यात भी थी। यहाँ हिंदू धर्म के दर्शन के अतिरिक्त कालांतर में जब जैन धर्म का उदय हुआ तो वहाँ जैन धर्म के भी शिक्षा के वहाँ पे केंद्र स्थापित हुए और वहाँ पर जैन धर्म के दर्शन की भी शिक्षा बाद में दिए जाने लगी। हेमचंद्र नामक के जो प्रसिद्ध विद्वान थे, उन्होंने व्याकरण, छंद, शब्दशास्त्र, साहित्य कोश, इतिहास, दर्शन आदि विभिन्न विषयों पर अलग-अलग ग्रंथों की रचना किया था। तो ये महात्म्य इस विश्वविद्यालय का है। तो सार स्वरूप में हमें क्या जानना था कि भारत परंपरा से एक सनातन और वैदिक धर्म की शिक्षा परंपरा का स्थान था। सिंधु घाटी की सभ्यता से लेकर अनेक संस्कृति का उदय इस भारत उपखंड में पूरे विश्व में सनातन परंपरा के आधार पर निर्माण हुआ था। यहाँ पर वास्तु निर्माण, नगर निर्माण, धातु शास्त्र, धातु उत्खनन, धातु से औजार और तंत्र बनाने के साथ खगोल शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, चिकित्सा शास्त्र, शल्य विज्ञान, आयुर्वेद, फिर व्याकरण, भाषा इत्यादि अनेक क्षेत्र में अध्ययन और अध्यापन कर, करने की परंपरा शुरू थी। और भारत में जिस समय विश्व अज्ञान के अंधेरे में था, उस समय भारत ज्ञान की परम सीमा पर था। जैसे जैसे कालांतर से बौद्ध धर्म का उदय और प्रसार भारत में होने लगा, तो बौद्ध धर्म के अनुयायी या बाद में जब जैन धर्म का उदय हुआ, जैन धर्म के अनुयायी, तो उस समय यह उपासना पद्धति का फर्क था, मगर वे सभी हम एक ही धर्म परंपरा से है, ये बंधुभाव से ही रहा करते थे। ये राजा का बच्चा बेटा कभी बौद्ध धर्म स्वीकारता था और फिर उसका कोई अगली पीढ़ी वापस वे हिंदू धर्म में आ जाते थे। किसी राजा का लड़का जैन परंपरा को आश्रित हो जाता था, फिर वो दूसरी पीढ़ी फिर वे हिंदू परंपरा में आ जाते थे। तो जैसे अलग-अलग पंथ या संप्रदाय होते, उपासना पद्धति होती है, तो कालानुकूल जब अ, समय आता था तो ये पंथ से वो पंथ, वो पंथ से वो पंथ में जाने की प्रक्रिया होती थी।
तो लाखों वर्ष की ये जो सनातन वैदिक परंपरा थी या बड़े-बड़े शिक्षा केंद्र, गुरुकुल शिक्षा प्रणाली स्थापित हुई थी, संस्कृत में विविध विषयों के बारे में अध्ययन अध्यापन चल रहा था। तो जैसे जैसे बौद्ध धर्म का उदय हुआ और हमारे हिंदू राजाओं के राजपुत्रों ने या राजाओं ने, कुछ लोगों ने बौद्ध धर्म स्वीकारा, कुछ राजाओं के राजपुत्रों ने बाद में जैन धर्म स्वीकारा, तो हमारे इस शिक्षा केंद्रों में, विश्वविद्यालयों के आसपास फिर बौद्ध शिक्षा केंद्र का भी निर्माण हुआ, जैन शिक्षा केंद्र का भी निर्माण हुआ, बौद्ध दर्शन, जैन दर्शन का इनका भी अध्ययन उसमें समांतर शुरू हो गया। कुछ बौद्ध राजा, जैन राजाओं ने इन विश्वविद्यालयों को संरक्षित भी किया था। परंतु सबसे महत्व की जो बात थी कि उस काल में कोई भी शिक्षा केंद्र या विश्वविद्यालय किसी के राजा के नियंत्रण में नहीं था। ये शिक्षा केंद्र स्वयं स्वायत्त थे, उनके कुलपति आचार्य या वहाँ के जो शिक्षक थे वे स्वयं शिक्षा का जो कोर्स था यानी सिलेबस था वो तय करते थे और शिक्षण देते थे। और शिक्षा के अधिकतम विषय ये सनातन वैदिक परंपरा से ही जो आए हुए वही सिखाया जाता था। अधिकतम अध्ययन अध्यापन यह संस्कृत भाषा में ही किया जाता था। तो ये इन शिक्षा केंद्रों का वैशिष्ट्य था। और इसके साथ बौद्ध धर्म का तत्वज्ञान, जैन धर्म का तत्वज्ञान, यह भी विषय उसमें बाद में समावेश हुए। तो इस तरह से पिछले हज़ार दो हज़ार वर्ष में भारतीय सनातन हिंदू धर्म शिक्षा केंद्रों के साथ बौद्ध और जैन शिक्षा केंद्र भी उससे संलग्न होते गए, मगर उनमें आपस में संघर्ष नहीं था। वे एक दूसरे के साथ हाथ में हाथ डालकर यह शिक्षा केंद्रों में सभी विषयों का अध्ययन करते थे और उसके साथ अपने अपने पंथ और इसकी उपासना संदर्भ में वे अध्ययन करते थे। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जो एक डिवाइड एंड रूल पॉलिसी के अंतर्गत अंग्रेज़ों ने यहाँ पे जैन, बौद्ध, हिंदू या तत्सम जो एक संघर्ष निर्माण करने का प्रयास किया है, यहाँ की जनता को विभाजित करके अपने पाश्चात्य विचारों को थोपने का प्रयास किया है, या जो तथाकथित लेफ्टिस्ट और सेक्युलरवादी है, जो हिंदू धर्म, हिंदू परंपरा, हिंदू संस्कृति को नीचा दिखाकर नष्ट करने का प्रयास कर रहे हैं और जो अभी भी डिवाइड एंड रूल पॉलिसी करके भारत में कॉन्स्पिरेंसी या षड्यंत्र ही रच रहे हैं, चाहे आर्यन इन्वेजन थ्योरी के माध्यम से हो, झूठे इतिहास सिखाने के माध्यम से हो, गौरवशाली इतिहास को छिपा कर झूठा इतिहास सिखाने की परंपरा के माध्यम से हो, ये भारतीय समाज को गुमराह कर रहे हैं, ऐसे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। तो वर्तमान में सभी को धर्म तत्व को जानकर, एकत्व को जानकर, आपसी मतभेदों को भूलकर, एक दूसरे का सम्मान करते हुए, ये जो हमारी प्राचीन लाखों वर्ष की परंपरा है, इतिहास है, पारंपरिक धर्म विज्ञान है, इन सब विषयों को निरपेक्षता से सीखने की आवश्यकता है। तो आइए हम सब एक हो जाए, कंधे से कंधा मिलाए, आपसी मतभेद भुलाए और पुनश्च ये जो हमारी प्राचीन शिक्षा परंपरा है, गुरुकुल परंपरा है, इसको स्थापित करने के लिए, एक संगठित प्रयास करने के लिए हम एकत्रित आएंगे। हम सरकार को अपने संगठित प्रयासों से बाध्य करेंगे कि आप प्राचीन हमारा जो सत्य इतिहास है वह हमारे पाठ्य पुस्तकों में सिखाया जाए। हमारा प्राचीन धर्म विज्ञान, गौरवशाली परंपरा, शोध या अनुसंधान हुआ है, हमारा खगोल शास्त्र है, हमारा चिकित्सा शास्त्र है, हमारा आयुर्वेद है, इसको पुनर्स्थापित करें और भारत को पुनश्च एक विश्व गुरु बनाने के दृष्टि से प्रयास करें। पाना भारत को पुनश्च एक धर्माधिष्ठित राष्ट्र करके धर्म को संरक्षित करने वाले, सभी को भाईचारा और बंधुत्व से रहने के लिए ये विश्व यह एक परिवार है, इस भाव को बढ़ाकर विश्व में सुख और शांति और समृद्धि लाने के लिए हमको संगठित होकर प्रयास करने की आवश्यकता है। मैं ईश्वर के चरणों में यही प्रार्थना करता हूँ कि सबके मन के भेद दूर हो जाए, सबके मन और हृदय एक हो जाए, भारत पुनश्च विश्वगुरु बने, भारत पुनश्च एक धर्माधिष्ठित राष्ट्र बने और विश्व को एक शांति और आनंद का नया मार्ग दिखाए। इतना ही कहते हुए मैं अपने वाणी को यही विराम देता हूँ। सभी को नमस्कार।
सदगुरु डॉक्टर पिंगले जी, आपने अभी जो हमें मार्गदर्शन किया और जो विश्वविद्यालय के बारे में जानकारी दी, तो हम सभी दर्शकों को ये ध्यान में आया कि आज तक हमें केवल नालंदा और तक्षशिला यह दो ही विश्वविद्यालय के बारे में जानकारी थी। आज आपके माध्यम से हमें पता चला कि भारत में हमारे सनातन धर्म परंपरा के इतने बड़े-बड़े विश्वविद्यालय थे और वो इतने जगविख्यात थे कि विदेश से भी लोग वहाँ पर आकर पढ़ते थे और अपने-अपने देश में जाकर वो अपनी-अपनी व्यवस्था प्रारंभ करते थे, वहाँ पर सीख देते थे। यह हमें यहाँ पर जानकारी मिली। और ये विश्वविद्यालयों का निर्माण कैसे था, उनका विस्तार कैसे था और उनका विध्वंस किस प्रकार से किया गया, यह आप हमें सभी को ध्यान में आया हुआ होगा, ध्यान में आया होगा। मैं सभी दर्शकों से ये अनुरोध करना चाहूँगा, यह जो महत्वपूर्ण विषय है जो हमारे प्राचीन विश्वविद्यालय के बारे में, ये सभी लोगों तक पहुंचाने के लिए आप भी इस धर्म कार्य में सहभाग ले सकते हैं। अधिक से अधिक लोगों तक यह आप जानकारी पहुंचाएं और हमारी सनातन धर्म की यह महान गुरुकुल शिक्षा परंपरा, यह महाविश्वविद्यालय की परंपरा जो है, इसके बारे में अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं। हमारा ये जो यूट्यूब चैनल है इसको आप अवश्य सब्सक्राइब कीजिए और उसका जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ऑन कीजिए, क्योंकि आने वाले समय में हम ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण विषय लेकर आपके पास, आपके सामने आने वाले हैं। मैं हम सभी सदगुरु डॉक्टर पिंगले जी के प्रति बहुत बहुत कृतज्ञ हैं। आज आप ही के माध्यम से हमें यह महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर सभी को मिली है। भगवान श्री कृष्ण जी की असीम कृपा से आज का धर्म संवाद का यह कार्यक्रम यहीं पर संपन्न हुआ, ऐसे मैं घोषित करता हूँ। नमस्कार।